ये है विविध भारती।
ROSHAN KARE DUNIYA।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ SHAINA NC. स्वागत है आप सभी का विविध भारती के कार्यक्रम ROSHAN KARE DUNIYA में। हर हफ्ते हम आपसे मिलाते हैं एक ऐसी शख्सियत से जो अपने प्रोफेशनल के साथ-साथ कुछ अच्छा काम करते हैं और लोगों की जिंदगी में रोशन फैलाते हैं। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है NISHANT MHATRE जी, जो LEELA MHATRE PRATISHTHAN चलाते हैं। सबसे पहले स्वागत है आपका NISHANT जी।
नमस्कार शाइना जी।
म्हात्रे जी, आपके बारे में बताएँ और आपके बैकग्राउंड के बारे में बताएँ।
मेरे लाइफस्टाइल के बारे में बोलूँ तो जैसे मेरे आज उम्र 60 साल है तो 40 इयर्स मैंने सर्विस में जुड़ाई है। Schooling Our Lady of Salvation High School में किया, फिर मैंने कीर्ति कॉलेज डोंगरसी प्रभादेवी में मैं पढ़ा हूँ और ससमेरा से टेक्सटाइल टेक्नोलॉजीज की डिग्री हासिल की इंजीनियरिंग की। उसके बाद में मैंने बॉम्बे डाइंग में 3 टू 4 इयर्स सर्विस की। फिर मैंने जॉब लिया वो बिटरा में, बॉम्बे टेक्सटाइल रिसर्च एसोसिएशन में। काफ़ी गवर्नमेंट्स के प्रोजेक्ट्स हमने हैंडल किए। मैं प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर रहा हूँ और मेरी जो लाइकिंग थी रिसर्च एंड इनोवेशंस के लिए, उसके ज़रिए मैंने जो डेवलपमेंट्स किए मशीन्स में, हम एक एक्टिविटी करते थे मशीनरी मेंटेनेंस ऑडिट, जिसके ज़रिए हम इंडस्ट्री में जाते थे और इंडस्ट्री में क्या रिक्वायरमेंट है वो हमको मालूम पड़ता था और वो रिक्वायरमेंट के हिसाब से हम मशीन डेवलपमेंट करते थे। और ये इनोवेशंस के लिए हमको काफ़ी रिकॉग्निशंस भी मिले, अवार्ड्स भी मिले और उसमें से मुझे इधर जिक्र करना है मेन अवार्ड जो G D Birla award, C D foundation awards, फिर NCPED Shell Helen Keller award, national award which was given by doctor APJ Abdul Kalam, president at that time, and recently I received a lifetime achievement award which was given by the textile association for my service in the textile industry, उसका एमपी यूनिट से।
म्हात्रे जी, आपका जो चैरिटेबल ट्रस्ट है उसके बारे में बताएँ कि क्या काम करती है और कैसे लोगों को मदद करती है।
शाइना जी, ये जो ट्रस्ट फॉर्मेशन है उसके पीछे की एक ट्रेजिडियल स्टोरी है। मैं स्कूलिंग में जब भी जाता था, मेरी माँ मेरे को हमेशा लेके जाती थी और लेके आती थी। तो आते समय एक सिद्धि विनायक टेंपल हमको रास्ते में मिलता था, तो उधर एक दिव्यांग लड़का हमेशा रोते हुए रहता था, हमेशा मदर उधर रुकती थी और मेरे को बोलती थी मेरी माँ क्या रुको इधर, मैं उसको वड़ा ला के देती हूँ, और हमेशा उसको एक वड़ा खिलाती थी, बटाटा वड़ा। लेकिन एक फाइन डे में क्या हुआ, वो बटाटा वड़ा की गाड़ी उधर नहीं थी। तो मैंने वो माँ को बोल दिया क्यों नहीं हम उनको थोड़ा पैसा देते और निकल जाते हैं। तो मम्मी ने रिफ्यूज़ किया, बोली नहीं नहीं इधर नहीं है तो मैं दूसरी जगह पे जाके उसको लेके आऊँगी, तुम इधर खड़ा रहो। और उन्होंने किधर दूर से जाके वो बटाटा वड़ा लाके उसको दे दिया, वो खुश हो गया, मम्मी भी खुश हो गई, हम निकल गए। आफ्टर सम इयर्स मेरे मम्मी अनफॉर्चुनेटली हैंडीकैप हो गई और मेरे साथ बैठी थी, तभी उन्होंने उसका जिक्र किया, तुमको याद होगा क्या एक दिव्यांग को हम बटाटा वड़ा देते थे, उसको पैसा नहीं देते थे। वो टाइम पे मैं बोलती थी कि अन्नदान ये बेस्ट है, लेकिन आज मैं तुमको बोलती इसके ही आगे तुमको हैंडीकैप लोगों के लिए, दिव्यांग या डिसेबिलिटी लोगों के लिए रिहेबिलेशन की एक्टिविटी चालू करनी है, उनको खुद के पैर के ऊपर खड़ा रहने के लिए कुछ करो, अन्नदान के ही आगे ये सेवा होगी। तो मैंने बोला उनको ठीक है, मैं कुछ कोशिश करूंगा। Unfortunately after some months mummy का देहांत हो गया। लेकिन फिर मैंने वही चीज एक इंस्पिरेशन लेके बिटरा में हमने फिजिकली चैलेंज पीपल के लिए एक हैंडलूम बनाया, हैंडलूम और क्रचेस, जिसके जरिए उनको रिहेबिलेशन गैजेट्स तैयार हो जावे और वो कुछ रेवेन्यू जनरेशन उनको मिले। तो ये मकसद से मैंने मेरे फैमिली मेंबर्स और मेरे फैमिली रिलेटिव्स उनको सबको बुलाया, मैंने मेरी प्लानिंग्स था उनके साथ डिस्कस किया, उनको भी अच्छा लगा आइडिया और हमने एक 2008-9 में ये LEELA MHATRE PRATISHTHAN charitable trust mummy के इंस्पिरेशन से, ब्लेसिंग से हमने उसको फॉर्म किया।
सेल्फ रिलायंट मिशन क्या है और इसके बारे में आप हमें बताएं, क्योंकि बहुत सारे प्रोफेशनल लोग हैं जो आप जैसे काम करते हैं चैरिटेबल ट्रस्ट में भी, कैसे इसकी शुरुआत हुई?
मैंने एक गैजेट्स तैयार किया जिसको हमने बोला कि सेल्फ रिलायंट एम्प्लॉयमेंट क्रचेस और सेल्फ रिलायंट एम्प्लॉयमेंट हैंडलूम, ये दो जो हमारे इंस्ट्रूमेंट्स है वो हम आज मार्केट में लेके आए हैं और हम फ्री देते हैं चैरिटेबल ट्रस्ट के जरिए। अभी ये कैसे सेल्फ रिलायंट है, हैंडलूम आपको मालूम होगा, हैंडलूम ऑलवेज सेफ रहता है दिव्यांग के लिए, उसमें इलेक्ट्रिक पावर की जरूरत नहीं लेती है, इसीलिए हमने हैंडलूम में थोड़े मॉडिफिकेशन किए जिसके जरिए वो यूजर फ्रेंडली हो जावे और दिव्यांग उसको यूटिलाइज करे कपड़ा बनाने के लिए। तो ये एक हैंडलूम है, उसके लिए हमको अवार्ड भी मिला, नेशनल अवार्ड मिला, शेल हेलन केलर अवार्ड मिला। और दूसरे जो है क्रचेस, ये जो क्रचेस हमने मॉडिफाई किए उसमें हमने एक प्रोविजन किया है जिसमें बैठने की सुविधा हो सकती है, वो चेयर बन सकता है। उसको हमने कुछ बिजनेस चलाने के लिए आर्टिकल्स और प्रोडक्ट्स देते हैं कि वो बैठ के वो बेच सकता है, तो सेल्फ रिलायंट हो सकता है। इसीलिए ये प्रोजेक्ट को हमने एक टाइटल दिया है rest while you walk and earn while you rest. तो ये दो हमारे गैजेट्स हैं और यही कारण से हमारा मिशन सेल्फ रिलायंट मिशन कहा जाता है।
इस मिशन का आगे का रोड मैप क्या है?
हमने जब ये मिशन चालू किया तो शुरुआत में हमने मालेगांव में इम्प्लीमेंट किया। पहले प्रोग्राम में साढ़े तीन हजार दिव्यांग लोग आके बैठे थे। मैं भी सरप्राइज हो गया और उधर भी हमारे चीफ गेस्ट आए थे, वो भी सरप्राइज हो गए कि इतने आदमी कैसे आ सकते हैं और क्या मिशन है। तो वो टाइम पे हमने पाँच से छः दिव्यांग लोगों के लिए ये लीला रोजगार क्रचेस हमने डोनेट किए और उनको ट्रेनिंग दिया। और आज भी मेरे को बहुत खुशी होती है, पीस मिलता है जब भी उसमें से दो दिव्यांग आदमी मेरे को खुद फोन करके बोलते हैं, म्हात्रे जी आज हमने आठ हजार रुपया कमाया, आज हमने नौ हजार रुपये का तेल बेचा, आज हमने सात हजार रुपये का बैग्स बेचा आपके क्रचेस के ऊपर बैठ के, तो बहुत खुशी होती है। और इसके बाद में हमने जयसिंहपुर में कुछ चार पांच दिव्यांग लोगों को ये क्रचेस दिए। फिर हमने इचलकरंजी में बांटे और रिसेंटली हम श्रीवर्धन में गए थे, उधर भी हमने ये प्रोजेक्ट इम्प्लीमेंट किया है। और इसके आगे हम शोलापुर में करेंगे, मुंबई में करेंगे, पुणे जाने वाले हैं, एमपी में जाएंगे और ग्लोबली भी हम ये करने वाले हैं। और हर जगह पे हम जाते हैं तो लोकल एसोसिएशन सामने आते हैं, आगे आते हैं, हमको मदद करते हैं।
गवर्नमेंट या समाज जब आपके साथ इन्वॉल्व होती है तो इसके क्या फायदे और नुकसान है? आपकी राय क्या है?
देखिए SHAINA जी, गवर्नमेंट के काफ़ी स्कीम्स है, एक्सेलेंट स्कीम्स है, मैं तो अप्रिशिएट करता हूँ। बहुत सारे दिव्यांग लोगों को जिसको भी जानकारी मिलती है वो उसके फायदे उठाते हैं और ज़्यादा करके एनजीओ और लोकल एसोसिएशन ये स्कीम इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करते हैं। मेरी एक ही इसमें सुझाव रहेगा कि जब भी ये दिव्यांग आदमी सर्टिफिकेशन लेने को जाते हैं तभी मेडिकल ऑफिसर्स उनको ये सर्टिफिकेशन देते हैं, तो why not वही टाइम पे हम दिव्यांग लोगों को उनके स्कीम के बारे में जानकारी दें। सभी दिव्यांग को कैटेगरी दिया जाता है 40% डिसेबिलिटी, 20%, 80%, और ये परसेंटेज के बेस के ऊपर उनको जॉब्स मिलती है, उनको स्कीम्स लागू होती है। तो why not वही टाइम पे कुछ हम कनेक्टेड अवेयरनेस प्रोग्राम करें, तो मुझे लगता है दिव्यांग को ऑन the spot मालूम पड़ेगा आज मेरे पास 30% या 40% की डिसेबिलिटी है तो मेरे को ये स्कीम लागू है गवर्नमेंट की और उसमें फायदा हो सकता है।
जो लोग म्हात्रे जी के लीला म्हात्रे प्रतिष्ठान के साथ काम करना चाहते हैं वो कैसे आपके साथ जुड़ सकते हैं?
हमने एक वेबसाइट लॉन्च की है। हमने एक टास्क फोर्स बनाने की प्लानिंग की है, प्रपोज किया है, और जो जो हमारे साथ आएँगे हम उनको हमारे साथ ले लेंगे, because ये मिशन है, ये सबके लिए है और सबका है। तो जितने आदमी आएँगे, जितने हमारे साथ जुड़ जाएँगे, ये मिशन सक्सेस होने वाला है।
चेक काटना बहुत आसान होता है, लेकिन सबसे कठिन होता है जब आप समय चाहते हैं या समय देते हैं। तो आपका क्या संदेश है हमारे श्रोताओं को?
मेरा एक ही संदेश रहेगा कि हमारे लाइफ स्पैन में हमने कभी ना कभी तो यू टर्न लेना है। यू टर्न इन्हें क्या है, जो भी आज तक मैंने कमाया वो मेरे लिए कमाया, मदर अर्थ और सोसाइटी के लिए मैं कभी दूँगा, मुझे कभी ना कभी तो वापस करना है। तो हमको सोचना है, हम थर्टी इयर्स के होंगे तभी यू टर्न लेना है क्या फोर्टी इयर्स में यू टर्न लेना है या सिक्सटी इयर्स में यू टर्न लेना है, वो इंसान की सोच है। हर टाइम पे आप पैसा नहीं दे सकते, टाइम दे सकते हैं, आप एफर्ट्स दे सकते हैं, आपकी नॉलेज दे सकते हैं। हम जैसे सीखते हैं मदर अर्थ से और सोसाइटी से, तो हमको देना भी चाहिए कभी ना कभी। अगर हम देना सीखे तो मुझे लगता है साइंस भी बोल रहे हैं, आज न्यूटन्स का थर्ड लॉ क्या बोल रहे हैं, for every action there is equal and opposite reaction. So science और स्पिरिचुअलिटी ये साथ में जब भी चलेंगे तो मुझे नहीं लगता है success is not there.
Mhatre ji कहते हैं कि जीत और हार सोच पर निर्भर होता है, मान लो तो हार और ठान लो तो जीत होती है। आप हमें बताएँ आपकी जिंदगी के उदाहरण जहाँ आपको लगता है कि काम करने पे जीत हुई है और अच्छा काम करने पे दुआ भी मिली है।
SHAINA madam, मैं अच्छा सवाल पूछा। मेरे वाइफ को लास्ट ईयर में ब्रेन हेमरेज और पैरालिसिस का अटैक आया। हम लोग सब डिस्टर्ब हुए थे घर में, और मैंने यही मैसेज मिस्टर मोमिन मुजीब जी को दिया मालेगांव में। उन्होंने कहा म्हात्रे जी आप कुछ भी चिंता मत कीजिए, सबसे अच्छी दुआ रहती है वो वही विकलांग लोगों की, दिव्यांग लोगों की दुआ रहती है। और उन्होंने जो मैसेज फैलाया मालेगांव में, पूरी प्रेयर बोली गई, कम से कम पाँच छः हजार दिव्यांग लोगों ने प्रेयर किया मेरा वाइफ को। Very next day she was out of coma. That was a very miracle for me. उसके आगे आज वो बेड पे है, फिर भी वो मेरे को बोल रही है ये मिशन बंद नहीं होना चाहिए, मैं तो क्या अपने आप सही हो जाऊँगी। तो ये बहुत ही पॉजिटिव वाइब्स है, वो खुद अपने आप आ जाते हैं।
म्हात्रे जी, जहाँ कहते हैं कि आज की मुश्किल कल के बेहतरी का संदेश देती है, उम्मीद अगर साथ हो तो बेहतरीन भविष्य का संदेश देती है। आप हमारे श्रोताओं को कोविड के बाद क्या संदेश देना चाहेंगे?
हमने कोविड को एक अपॉर्चुनिटी के हिसाब से देखा, इसीलिए हमने हमारी सब एक्टिविटी की online. Offline activity was possible ही नहीं था सब जगह पे।
This is a digital world और मोदी जी ने भी सब जगह पे संदेश दिया है, डिजिटल वर्ल्ड हमको एक साथ में ला रहे हैं। तो ये digitalisation is very important, we should understand. Covid ने हमको मैसेज दिया है, world has become flat, face of the activities have change, but still हमारे मेंबर्स को आज वही फायदे हो रहे हैं और वो हिसाब से हमने वो एक अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट किया। वही हम एक संदेश देना चाहते हैं, क्या we should not be frighten. Confidence है आप में तो कोई नहीं आपको रोक सकता है और आप पॉजिटिव में, कनेक्टिविटी का वर्ल्ड में easy going is very essential.
Mhatre ji कहते हैं कि हयात लेके चलो, कायनात लेके चलो, चलो तो सारे जमाने को साथ लेके चलो। हम कैसे हमारे युवाओं को प्रेरित कर सकते हैं कि वो भी चलें इस पूरे राह पे?
हमको आज मालूम नहीं है किसको कितना जीना है। कोई थर्टी इयर्स की उम्र तक जीते हैं, कोई फोर्टी इयर्स की उम्र तक जीते हैं, कोई सिक्सटी, कोई सेवेंटी, कोई हंड्रेड भी अचीव करते हैं। तो वाई नॉट हम एक संकल्प करते हैं, जो भी लाइफ स्पैन हमको अवेलेबल है हम वही से ये सोशल कॉज के लिए काम करना चालू करें, सोसाइटी के लिए काम करना चालू करें। मैं आज भी यही भगवान को प्रार्थना करता हूं कि अगर मुझे सच्ची ऊपर जाना है आपके पास तो वर्किंग टेबल से मेरे को लेके जाओ। हमेशा मैं काम करना चाहता हूं और वही मैं एक संदेश देना चाहता हूं कि everyone should be workaholic, work is worship. ये प्रिंसिपल से हम जाएंगे तो मुझे लगता है success is not far away. हर इंसान को 20 साल की उम्र में रहने दो, 40 साल की, 60 साल की उम्र is not important. Your attitude and your contribution to the society आपको मालूम हो उसके इंपॉर्टेंस के बारे में, तो आप कभी भी सोसाइटी में आपका योगदान दे सकते हैं।
एक बहुत ही सुंदर कहावत है कि उनकी गम की घटाओं से खुशी का चांद निकलेगा, अंधेरी रात के पर्दों में दिन की रोशनी भी है। तो ये थे NISHANT MHATRE जी, जिनका हम धन्यवाद करते हैं।
SHAINA जी, मैं विविध भारती और आपका आभारी हूँ। I am really thankful to you, मुझे अपॉर्चुनिटी दिया और आज मेरी आवाज़ करोड़ों लोगों तक पहुँचेंगी और रियली मेरे से ज़्यादा मेरी मम्मी मदर वो बैठी है, उसको सुकून मिला होगा कि उनकी मिशन आज इतने आदमी को मालूम पड़ी। इसीलिए एक ही संदेश मैं देना चाहता हूँ कि वर्क इज वर्शिप और उम्र देख के कभी काम मत करो, फल की अपेक्षा मत करो, कर्म करो। यही मेरा संदेश रहेगी।
श्रोताओं, आप भी जानते हैं कि LEELA MHATRE PRATISHTHAN से आपको जुड़ना है तो आप कैसे जुड़ सकते हैं। आपसे उम्मीद करते हैं कि समाज सेवा से जुड़ें, अच्छा काम करें और अधिक जानकारी के लिए सुनते रहिए हमारे कार्यक्रम ROSHAN KARE DUNIYA SHAINA NC के साथ। नमस्कार।
ROSHAN KARE DUNIYA।